चलोओ फ्रेंड्स आज अब हम लोग प्रॉबैबिलिटी के इवन्ट पाल्ट पर आ जाते हैं तो क्या लिखाया है यहाँ पर इवन्ट, अब देखो इवन्ट क्या होता है? dictionary meaning उसका होता है कोई भी function परबर तो उसको हम लोग क्या उलेंगे event जैसे पट्ड़े का event है मतलब वहाँ पे क्या होने वाले पट्ड़े का function है वैसा तो अब जो भी event करते हैं वहाँ से हम लोगों को कुछ ना कुछ तो जो भी जो भी कुछ कार्य करना है, जो भी कुछ काम करना है, जो भी कोई वर्क है, वो पूरा होना चाहिए, जैसे हम लोगों ने अगर sports event रखा, उसमें cricket का game रखा, तो अगर 4-5 teams है, तो उसमें से कोई एक team जीतेगी, तो वो हम लोगों का क्या बोलेंगे, हम लोग favorable outcome, मतलब यहां से कोई team जीत करके, आई है करके, तो अब ज़रा समझते हैं, इसको the outcome satisfying particular condition, अब यह जो outcome, हम लोगों ने क्या रखा था, हम लोगों पर event क्या रखा था, cricket खेलना है, और cricket खेलके और यहां पर तुमको जीतना है, तो यह क्या हुआ, satisfying particular condition, यह condition को satisfy की है, और उससे क्या हुआ, वो favorable outcome आया, फिर उसके बाद में, a set of favorable outcomes of a given sample space is an event, ठीक है न, अब यह इसमें जो भी कोई sample space है, sample space मतलब अगर समझो चार पाच, चार पाच किसका subset होता है, sample space का, जैसे समझो अगर कोई cricket tournament रखा है, cricket tournament उसका नाम है, और उसके अंदर a, b, c, d, team है, तो यह सब क्या है, सब एक दूसरे के subset है, ठीक है न, तो यह सब किसके subset है, यह लोग cricket tournament के, अगर a, b, one group के है, और b, c, two group के है, तो यह क्या हो जाएगा, one group के subset हो होगे, a, b, और वैसा करके तुमको समझ गया है, ठीक है न, आगे चलते है, subset मतलब, इक और एक example लेके मैं समझाऊंगा, अब जैसे, मुंबई, मुंबई, किसका part है, महाराष्ट, महाराष्ट किसका part है, एंडिया का, ठीक है न, तो ऐसा, तो अब देखो, for example, events are generally denoted by the capital letters, a, b, c, d, है न, तो ये events काईसे, अम लोग denote करते है, a, b, c, d से, if two coins are tossed, and a is event of getting at least one tail, then the favorable outcome are as follows, at least one tail, at least मतलब, एक तो आना ही चिये, अगर दो भी आया, तो भी चलेगा, अगर आपने देखो, कितने coins को toss किया, two coins को toss किया, ठीक है न, तो आपको, two coins अगर तुमने toss किया, ये coin one है, और ये है coin two, तो अगर coin one में tail आया, second में भी tail आया, तो वो हम लोगों ने लिखा, tail, head, फिर उसके बाद में head, tail, h, h नहीं लिख सकते है, head, head नहीं लिख सकते है, क्यों, क्योंकि क्या बोला है, at least one tail, ठीक है न, at least one tail होने के कारण, h, h य event a is denoted by n, और bracket में a, na, और here na is equal to 3, ऐसा आपको show करना है, इसके उपर एक पूरा का पूरा practice set है, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा easy है, तो ज़रा धान दीजे इनहां पर, ये क्या लिखाए है, इनहां पर, write a sample space and a number of a sample point ns for each of the following, ठीक है, ये तो आपको आता ही है, अभी त write events a, b and c in the set of n of a, n of b, n of c, ठीक है, पहले सबसे पहले जो भी question आप पढ़ोगे, उसमें से आपको sample space को find करना है, फिर उसके बाद में event a, event b, event c के तहत इसको करके complete करके छोड़ देना है, ठीक है, तो इसको present किस तरीके से करते हैं, वो देखते हैं, क्या question दिया है तुमको question दिया है, one die is rolled, अगर एक die को roll करते हैं हम लोग तो इसका S क्या बन जाएगा हमारा, S बनेगा हमारा sample space बन जाएगा, one, two, three, four, five, six, और sample point क्या जाएगा इसका, one, two, three, four, five, six, तो यह आ गया, six हम लोगो को, फिर अब आ जाओ, event a, event क्या लिख रहा हूँ मैं, event a, और जो question में दिया है, वो पढ़ो, क्या लिखा है, event number on the upper face, तो यह आपको लिखना पड़ेगा, event number on the upper face, अब friends, event number मतलब क्या होता है, जो divisible by two होता है, उसको हम लोग क्या बोलते है, event number, तो क्या हो जाएगा इहाँ पर, a is equal to, देखो, event number two, four और six है, तो आप लिख दो इहाँ पर two, four और six, तो n of a कितना हो गया, friends, one, two, three, तो यह हो गया, three, फिर उसके बाद में आपका event B है, तो क्या लिखा वह है, यहाँ पर, odd number on the upper face, ठीक है, तो odd number, odd number मतलब क्या है, जो two से divide नहीं होने वाला है, वो, हाँ, तो क्या हो जाएगा है, यहाँ पर देखो, friends, one आजाएगा, three आजाएगा, और five आजाएगा, तो यह मैंने लिख दिया, one, three, और five, ठीक है, तो यह कितने number से, friends, one, two, three, वापिस से three answer आया, फिर उसके बाद में क्या है, event C, prime number on the upper face, अब prime number क्या होता है, friends, जो खुद के table में आता है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, prime number, ठीक है, तो क्या आएगा इसमें, जो one के table में और खुद के table में आता है, उसको हम लोग बोलेंगे prime number, तो वह कुण से कुण से 1, 3, or, sorry, 2, 3, or 5, 1 नहीं आएगा इसमें, ठीक है, जो खुद के टेबल में आते हैं, उसको हम लोग बोलेंगे, प्राइम नमबर 2, 3, or 5, तो क्या हो गए यह, n of c is equal to 3, ठीक है, इसके उपर भी मैंने एक वीडियो बना के रखा है, types of number के उपर हो सके तो उसको देख लेना तो आपको समझ जाएगा, अब हम लोग बढ़ते हैं, second sum की और friends, तो ज़रा धैन दीजिए हम लोगों को second sum में क्या करना है, तो second sum है हमारा थोड़ा सा लंदी, क्यों? क्योंकि इसमें sample space हम लोगों को थोड़ा सा बढ़ा रहेगा, क्यों? क्योंकि इ तो आपको समझता है, कैसे sample space लिखना है, उसका sample space आएगा आपका 36, तो मैं आपको फटा-फट लिखके बताता हूं अभी, two dyes are rolled simultaneously, event A तब का तब पढ़ेंगे, तो पहले हम लोगों को N of S हम लोगों को find करना है, तो S क्या हो जाएगा हम लोगों का, पहले, one, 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 two, one, three, one, four, one, five, फिर one, six, ठीक है, sorry, one, seven नहीं आएगा, फिर उसके बाद में, two, one, फिर two, two, फिर two, three, फिर two, four, फिर two, five, फिर two, six, फिर three, one, three, two, three, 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 four, three, five, three, six, four, one, four, two, four, three, four, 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 five, four, six, five, one, five, two, five, three, five, four, five, five, six, six, फिर उसके बाद में क्या आजाएगा हमारा, six, one, six, two, six, three, six, four, six, five, six, six, यह आपको समझाना, यह कैसे हम लोग सेंपल स्पेस लिखते हैं इसका, क्या है, इसमें महलूमें किया है, two dyes रोल किया, तो अगर समझो, एक डाय में हम लोगों को पहले, one, one, one ही आए तो दू फिर उसके बाद में, one, two, three, four, five, six, second वाले में, यह एसे मतलब लिखने का तरीका है, यह कोई ऐसा ही नहीं है, कि ऐसा ही आएगा, एक में one, one ही आए दोनों बार किया तो, फिर उसके बाद में, एक में one, two, आया ही नहीं, यह लिखने का एक तरीका है, ठीक है, इसको आप में ले लीजिए, कि यह ऐसा लिखते है करके, अब पहला क्या दिया है, इवेंट A, the sum of digits on the upper face is multiple of six, अब sum, sum मतलब क्या होता है, फ्रेंड्स, प्लस होता है इसका, और वो किसका है, multiple of six, तो अब, इवेंट A, इवेंट A में, क्या लिखा है, the sum of the digits on the upper face is a multiple of six, ठीक है फ्रेंड्स, तो अब जरा धैन दीजिए, यह अपने लिखा है इहां पर, अब sum, sum करने के बाद में, यह क्या होना चाहिए, छे से multiple, तो क्या हो आएगा, इसमें देखो ज़रा, यह, 1, 1 नहीं काम है, 1 प्लस 2 नहीं चलेगा, तो 1 प्लस 5 चलेगा, तो यह हम लोग लेंगे, 1 प्लस 5, तो यह कितना हुआ, 6 हुआ, फिर उसके बाद में, 2, 1 नहीं चलेगा, 2, 2 भी नहीं चलेगा, 2, 3 नहीं चलेगा, 2, 4 चलेगा, क्यों कि कितना होता है, वो 6 होता है, फिर उसके बाद में क्या होएगा, friends 2 5 चलेगा नहीं चलेगा ये भी नहीं चलेगा 3 प्लस 1 ये भी नहीं चलेगा 3 प्लस 2 ये भी नहीं चलेगा 3 प्लस 3 चल जाएगा friends फिर उसके बाद में 3 प्लस 6 भी चलेगा क्या नहीं चलेगा क्योंकि 9 और है 4 प्लस 1 नहीं चलेगा 4 प्लस 2 चल जाएगा फिर उसके बाद में क्या है 4 और 6 ये भी नहीं कुछ काम का है 5 और 1 चल गया ये फिर उसके बाद में हम लोगों को क्या करना है 5 1 हो गया फिर 5 2 कुछ काम का नहीं 5 6 कितना है 11 है तो ये भी कुछ काम का नहीं 6 1 नहीं 6 2 6 3 6 4 6 6 काम का है तो ये हम लोगों ने लिख दिया यहां पे 6 6 तो क्या लिखाता है, the sum of the digits on the upper face is multiple of 6, तो multiple of 6 मतलब यह उनके table में आने वाले numbers कुन से कुन से है, तो यह हो गए, तो यह कितना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो answer कितना आ गया, 6, अब अगला देखो, the sum of the digits on the upper face is minimum 10, minimum 10 मतलब क्या होता है, कि 10 तो कम से कम उसका answer आना चाहिए, जब प्लस करेंगे हम लोग तब, तो यह मैं पहले लिख देता हूँ, the sum of digits on the upper face is minimum 10, हाँ, तो प्लस करने के बाद में, तो मुझे बता हो, यह कुछ काम के है कि हम लोगों के 2, 6 बगर है, यह कुछ काम के नहीं है, 3, 6 भी कुछ काम का नहीं है, तो हम लोग directly यहाँ पर ही आजाते है, 4 प्लस 6 कितना होता है, 10 होता है, तो यह काम का आगे हम लोगों के, फिर उसके बाद में, यहाँ पर क्या आएगा, 5 प्लस 5 आजाएगा, एक काम में हम लोगों को, फिर उसके बाद में क्या आएगा, 5 प्लस 6 भी आएगा, क्योंकि minimum 10 बोला है, उससे जादा भी चलेगा, कोई बाद नहीं है, यहाँ पर क्या हो गया, 6 प्लस 4 एक आजाएगा, हाँ, फिर उसके बाद में, 6 प्लस 5 आजाएगा, और 6 और 6 आजाएगा, तो यह हमारा हो गया, क्या है, the sum, sum मतलब क्या होता है, friends, plus, तो कोई भी इन दोनों नमबर में से, तो मतलब यह 1, 2, 3, यह तो कुछ करना ही नहीं है, हम लोगों कोई इसको भूली जाना है, बराबर direct हम लोग 4 प्लस 6 पे आजाएगे, 10 हो जाएगा वो, और फिर आगे यह तुम्हारे सामने है, कैसा की है वो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, वापी से अंसर क्या आ रहा है, N of B का भी हमारा 6 आ रहा है, अब the same digit on the upper face, same digit तो यह तो समझता है न, same, same digit, मतलब 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 6, 6, तो यही है इसका भी, तो same digits on the upper face, same digit का मतलब क्या होता है, same, ठीक है न, तो, event C, the, मतलब दोनों टाइम है, same digit जो आ रही है, वो लिखना है हम लोगों को, on the upper face, तो क्या हो जाएगा, C में, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, और 6, 6, ठीक है, फिर curly bracket से close कर दो इसको, n of C is equal to कितना हो गया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो answer कितना आ गया हमारा 6, तो इसी के साथ में हमारा first sum complete हो चुका है, करत geen क्वका है, अधिया है है, कर दो है क्वका है, क्वका है, प्रएब। का लिएonरा में है। झाल झाल